हेलो, मैं हूं मोहम्मद हनीफ। आज से हम नया कोर्स शुरू करने वाले हैं, जिसमें डिजिटल सिस्टम डिज़ाइंस लैब के एक्सपेरिमेंट्स हम Verilog HDL language use करते हुए एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे। इसके लिए हम ज़ाइलिंक्स Vivado tool इस्तेमाल करेंगे और Vivado जैसे ही आप स्टार्ट करोगे, मैं यहाँ पर 2018 वर्जन इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप जैसे आप Vivado शुरू कर दोगे तो आपको ये पेज शुरू में मिल जाएगा। यहाँ से पहले हमें प्रोजेक्ट क्रिएट करना होगा, फिर बाद में हमें दो फाइल्स क्रिएट करने होंगे। एक फ़ाइल में हम Verilog कोड लिखेंगे जिसका इम्प्लीमेंटेशन होगा, और दूसरे फाइल में Verilog कोड ही लिखेंगे, लेकिन इस बार टेस्ट बेंच का प्रोग्राम लिखेंगे। जो पहले वाला प्रोग्राम जो भी लिखा गया उसका वो सिमुलेशन करेगा। ठीक है, तो टोटल प्रोसीजर ऐसा होगा कि पहले एक प्रोजेक्ट क्रिएट करना होगा, फिर दो फाइल्स क्रिएट करने होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए आपको इसे क्लिक कर देना होगा, क्रिएट प्रोजेक्ट। जैसे ही क्लिक ऑन नेक्स्ट कर दीजिए और यहाँ पर आप एक प्रोजेक्ट का नेम दे दीजिए। तो मैं दे रहा हूँ एक्सपेरिमेंट वन। आप यहाँ पर अगर आपके पास अगर कोई एफ पी जी ए या C P L D boards है, अगर उसका स्पेसिफिकेशन आपको पता है, देन आप यहाँ पर उस एफ पी जी ए बोर्ड का स्पेसिफिकेशन यहाँ पर मेंशन कर दोगे। हाँ, अगर आप सिर्फ सिमुलेशन करना चाह रहे हो तो ये चीज़ को यहाँ पर आप इग्नोर कर सकते हो और जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट कर सकते हो। ठीक है, और फिनिश। ये थोड़ा टाइम लेगा फर्स्ट टाइम प्रोजेक्ट क्रिएट करने पर। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्रोजेक्ट समरी सी वहाँ पर एफ पी जे की डिफ़ॉल्ट ये वर्टेक्स सेवन है। अगर आप चाहें तो आपके पास जो एफ पी जे किट मौजूद होगा तो उसका आप स्पेसिफिकेशन मेंशन कर दोगे। ठीक है, और हम एक्सपेरिमेंट सिर्फ Verilog कोड लिखेंगे और, और एक Verilog कोड लिखा जाएगा सिमुलेशन के लिए। तो सिंथेसिस वगैरह आगे करके एफ पी जी ए में प्रोग्राम डंप करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, इसीलिए हम ये चीज़ को यहाँ पर इग्नोर कर सकते हैं। ठीक है, और आप यहाँ देख सकते हो कि एक प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया है एक्सपेरिमेंट वन के नाम से, और यहाँ पर आ, हमें सोर्सेज दिखाए जा रहे हैं, डिज़ाइन सोर्स, इसमें एक कंस्ट्रेंट्स है और सिमुलेशन सोर्सेस है। तो सिमुलेशन सोर्सेस पे हमें ध्यान देना होगा। कंस्ट्रेंट्स अगर आप एफ पी जी ए किट इस्तेमाल कर रहे हो और उसमें पिन्स, इनपुट पिन्स और आउटपुट पिन्स को एनेबल करने के लिए कंस्ट्रेंट्स लिखा जाएगा। तो पहले यहाँ तक हमने देखा कि कैसे प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, ठीक है। अब हम आ, पहले बताए गए जैसा यहाँ पर आपको दो फाइल क्रिएट करने होंगे। एक फ़ाइल में आपको Verilog का इम्प्लीमेंटेशन प्रोग्राम लिखना होगा, फिर से आपको और एक एक Verilog file लिखना होगा जिसमें हम टेस्ट बेंच प्रोग्राम लिखेंगे। तो फर्स्ट प्रोग्राम, तो यहाँ पर आप आ, इसे प्लस मार्क को दबाने से राइट आपको ये ऑप्शंस आ जाएंगे। तो इसमें आपको क्रिएट डिज़ाइन सोर्स को सेलेक्ट करना होगा। क्रिएट कंस्ट्रेंट्स, फिर से आप एफ पी जी ए किट पे काम आ, करते वक्त इनपुट और आउटपुट्स पिन्स को कंस्ट्रेंट्स ऐड करने के लिए ये फाइल सेलेक्ट किया जाएगा और सिमुलेशन टेस्ट बेंच के लिए सेलेक्ट करना होगा। तो फ़िलहाल इम्प्लीमेंटेशन के लिए तो सिर्फ यही सेलेक्ट करेंगे, क्लिक ऑन नेक्स्ट कर देंगे और यहाँ पर आपको एक क्रिएट फाइल करना होगा जहाँ पर हम Verilog प्रोग्राम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये पूछ रहा है कि फ़ाइल टाइप, फ़ाइल टाइप में आपको अगर वी एच डी एल प्रोग्राम में एच डी एल लिखना है then you can select, आप ये वी एच डी एल सेलेक्ट कर सकते हो। तो फ़िलहाल Verilog से जा रहे हैं हम। ये पूरा कंप्लीट कोर्स हम सिर्फ Verilog पे ही ध्यान देंगे, ठीक है। तो स्टार्टिंग आज के दिन हम गेट्स इम्प्लीमेंट करेंगे, ठीक है, और क्लिक ऑन ओके, फिर फिनिश। इसमें यहाँ पर इस इस विंडो में आपको आपके डिज़ाइन डिज़ाइन में जितने इनपुट्स है और जो आउटपुट्स है उनको यहाँ पर आपको इनेबल करना होगा, ठीक है। जैसे हम टू इनपुट एंड गेट लिखना चाह रहे हैं तो यहाँ पर हम दे सकते हैं ए और बी एज ए इनपुट्स, तो उनका डायरेक्शन हो जाएगा इनपुट। अगर ये स्केलर बिट्स है, माने स्केलर बिट्स माने सिर्फ वन बिट का बस विड्थ रखते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ करना नहीं होगा। अगर आ, ये ए और बी एक से ज़्यादा यानी मल्टीपल बिट्स बस विड्थ है, then आपको ये बस को एनेबल कर देना चाहिए और, और जितना वो बस का विड्थ है उतना आपको यहाँ पर नंबर लिख देना है, ठीक है। जैसे अगर फोर बिट इनपुट्स है तो आपको एम एस बी आपका बन जाएगा three, three down to zero, ठीक है। तो three down to zero means आपको ए ऑफ थ्री और A of two, A of one और ए ऑफ ज़ीरो चार मिल जाएंगे, इसीलिए ये फोर बिट फोर विड्थ बस बन जाएगा, ठीक है। फ़िलहाल के लिए हमें बस ज़रूरत नहीं है तो मैं इसे अनचेक कर दे रहा हूँ। और नेक्स्ट हमें एक आउटपुट चाहिए, तो इसका Z यहाँ पर लिख दिए हैं हम लोग, और डायरेक्शन हमें चेंज करना होगा आउटपुट के लिए, ठीक है। और जस्ट क्लिक ऑन ओके। अब यहाँ पर देख सकते हो कि एक सिमुलेशन फाइल आपकी क्रिएट हो जा रही है, ठीक है। ये होगा, यहाँ पर आपको आपका Verilog प्रोग्राम लिखने के लिए एक वर्क स्पेस क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये मार्क को आप देखोगे तो ये हायरार्की में बता रहा है। हायरार्की में मतलब इसके नीचे अगर आप जितने भी अगर दूसरे कुछ इंस्टेंसेस हैं तो वो आ, आ, पूरे सिर्फ इसी के लिए बिलोंग्स करते हैं, then जो टॉप मॉड्यूल होगा सिर्फ उसी को ये सिंबल दिखाएगा, ठीक है। तो फ़िलहाल हम गेट्स का प्रोग्राम लिख रहे हैं और Verilog में हमें तीन किस्म के एब्स्ट्रैक्ट लेवल्स होंगे जहां पर हम प्रोग्राम लिख सकते हैं। जैसे Dataflow एक स्टाइल है और स्ट्रक्चरल स्टाइल होगा और एक आपका बिहेवियर स्टाइल होगा। तो आज हम Dataflow से प्रोग्राम लिखेंगे। तो Dataflow में प्रोग्राम लिखने के लिए हमें बुलियन इक्वेशंस पे डिपेंड होना होगा, ठीक है। तो Dataflow स्टाइल, ठीक है, Dataflow के लिए आपको बुलियन इक्वेशंस पता होना होगा, राइट। तो इसके लिए अगर शुरू में आज हम गेट्स का प्रोग्राम कर रहे हैं तो ठीक है, तो हम एक गेट ड्रा कर देंगे, ए ए और बी, और ये रहा आउटपुट Z, ठीक है। तो इसके लिए ये एंड गेट के लिए बुलियन एक्सप्रेशन बनता है ए डॉट बी, ठीक है। अगर आपके पास ऑर गेट होता, समझिए अगर ये एक्स और ये वाई और आउटपुट आपका होगा Z अगेन, तो इसका एक्सप्रेशन आपको बनता है एक z is equals to x plus y. ये है बुलियन इक्वेशन और ये बुलियन इक्वेशन इस सर्किट का है। तो हम इस बुलियन इक्वेशन को यहाँ पर डिफाइन कर देंगे। तो तभी आप आप जब कभी भी Dataflow लेवल में प्रोग्राम लिखना चाह रहे हो तो आपको बुलियन इक्वेशन उस पर्टिकुलर सर्किट का पता होना चाहिए। अगर इसके लिए अगर ये पता ना हो तो हमें Dataflow में प्रोग्राम लेवल में प्रोग्राम लिखने के लिए थोड़ी दिक्कत हो जाएगी, ठीक है।
जैसे हमने देखा था कि फॉर एंड गेट जेड, तो इस यहाँ पर एक कीवर्ड इस्तेमाल होगा assign Z is equals to A and B. ठीक है, यहाँ पर एंड ऑपरेशन के लिए ये ऑपरेटर एंड ऑपरेटर आपको इस्तेमाल करना होगा। ठीक है, तो ये हो गया प्रोग्राम। अब बाकी का अगर आप दूसरे स्ट्रक्चरल स्टाइल में लिख रहे हो या बिहेवियर स्टाइल में लिख रहे हो, यहाँ तक तो सब सेम होगा। यहाँ पर से आपको चेंज हो गए, जिस तरह आप कौन से लेवल में लिखना चाह रहे हो उस स्टाइल में आप यहाँ पर लिख सकते हो। ठीक है, और आप इसको सेव कर दीजिए। और Vivado में आ, ऐसा है कि आप अगर कुछ गलती हो जाती है आपसे मिस्टेक, तो यहाँ पर ये ग्रीन मार्क के जगह आपको रेड मार्क मिल जाएगा। आ, हम देखेंगे कि चलो एक सिंटैक्स ये यहाँ से इरेज कर देंगे और फिर हम इसको सेव कर देंगे। यहाँ पर आपको नाउ आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक आपको एक डॉट बता रहा है रेड, मतलब यहाँ पर कुछ एरर है। ठीक है, तो आप वो एरर को मॉडिफाई कर लीजिए, right, and then save. Okay, तो यहाँ से वो एरर चले गए। और नेक्स्ट आप जो भी आप प्रोग्राम लिख दिए नाउ, अब तक हमने देखा कि कैसे प्रोजेक्ट क्रिएट करें, फिर एक फ़ाइल क्रिएट कर, आ, करें जिसमें हमने Verilog का एक इम्प्लीमेंटेशन प्रोग्राम लिख दिया है। अब ये इम्प्लीमेंटेशन को आप यहाँ पर देख सकते हो कि आप डिज़ाइन किस तरह आरटीएल एनालिसिस में चेक कर सकते हो कि ओपन एलाबोरेटेड डिज़ाइन, आप जस्ट क्लिक ऑन ओके। आप जो भी सर्किट डिज़ाइन करोगे वो सिंथेसाइज होकर किस तरह दिखाई देगा इसमें आपको ये बता देगा। ठीक है, आप देख सकते हो ये हमने जो प्रोग्राम लिखा था ए एंड बी, और उसका स्कीमेटिक डायग्राम ये इस तरह दिखा रहा है कि एंड और जेड is a output. ठीक है, अब हमने एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर दिया है, फिर एक इम्प्लीमेंटेशन फाइल लिख दिया। अब इसे रन करने के लिए और सिमुलेट करने के लिए हमें और एक एक फ़ाइल क्रिएट करनी होगी। ठीक है, तो उस क्रिएट करने के लिए इस सिमुलेशन को सेलेक्ट कर दीजिए, सिमुलेशन सोर्सेस को, और यहाँ पर प्लस मार्क को क्रिएट करने से आपको ये ऐड और क्रिएट सिमुलेशन सोर्स का ऑप्शन आ जाएगा। और नेक्स्ट कर दीजिए और यहाँ पर एक क्रिएट फाइल कीजिए और name gates underscore T B. यहाँ पर टी बी का मतलब मैंने लाइक इसलिए ले रहा हूँ कि टू टेल that ये टेस्ट बेंच प्रोग्राम है। ठीक है, और फिनिश।
अब यहाँ पर देख सकते हो कि एक नया फाइल क्रिएट हो गया आपके, आ, आपके वर्क वर्क स्पेस में, जहाँ पर गेट्स अंडरस्कोर टी बी। तो आप इसको डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप टेस्ट बेंच प्रोग्राम लिखना शुरू, राइट। तो टेस्ट बेंच के में जितने भी इनपुट्स हो गए वो पूरे रजिस्टर टाइप हो गए। तो register A comma B and then output आपका बन जाएगा वायर जेड। यहाँ पर हमें जो जिस इम्प्लीमेंटेशन फाइल को आप सिमुलेट करना चाह रहे हो उस फाइल को यहाँ पर इंस्टेंशिएट करना होगा। इंस्टेंशिएट माने आपको यहाँ पर उसे इन्वोक करना होगा, कॉल करना होगा, ठीक है। तो इसे कैसा इंस्टेंशिएट करेंगे कि सिर्फ उस फाइल नेम से हम यहाँ पर इंस्टेंशिएट करेंगे। तो गेट्स, ओके, और यू यू टी माने यूनिट अंडर टेस्ट। आप यहाँ पर डी यू टी लिख सकते हो, सी यू टी लिख सकते हो और किसी और नाम भी लिख सकते हो, जस्ट टू आइडेंटिफाई that कि यहाँ पर ये यूनिट को हम टेस्ट करना चाह रहे हैं, सिमुलेट करना चाह रहे हैं, इसीलिए हमने दे दिया कि उसे यू यू टी, ठीक है। अभी यहाँ पर आप डॉट एक्स, ये गेट्स, गेट्स में जो आपका एंटिटी है A B and Z, same वो एंटिटी को आप यहाँ पर इनेबल करोगे, ठीक है। तो ये ए हो गया या डॉट ए, ये एंटिटी गेट्स फाइल में है और ये जो पैरेंथेसिस के अंदर जो ए बता रहा है वो ये ए है, ठीक है। तो इसी तरह हमें बाकी के दो इनपुट्स को भी कॉल कर देना होगा, B and then dot Z, ठीक है। और फिर से हमें यहाँ पर वैल्यूज़ दे देना है इनिशियल, ठीक है, A is equals to zero and B is equals to zero. ये दो इनपुट्स को, ये दो इनपुट वैल्यूज़ में अगर आप रन करते हो प्रोग्राम तो z कौन से वैल्यू को असाइन करेगा ये हमें टेस्ट बेंच में पता कर देगा, ठीक है। तो ये वाला होगा अगले हैश हंड्रेड यूनिट्स तक यही वैल्यूज़ कंटिन्यू होगा। यहाँ पर हैश हंड्रेड के माने आप ये देख सकते हो कि time scale one nano second है, तो इस हैश हंड्रेड को वन नैनो सेकेंड मतलब हंड्रेड आने वाले हंड्रेड नैनो सेकेंड्स तक ए और बी के वैल्यूज़ ज़ीरो ही रहेंगे, ठीक है। हम अब ये अब ये कॉपी कर लेंगे एंड हम इसे तीन बार पेस्ट कर देंगे, ठीक है। और next A zero B one का वैल्यू, फिर A one zero B zero का value, A one and B one, ठीक है। और इसके बाद हम इसे यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने मल्टीपल स्टेटमेंट्स लिख दिए हैं, इसीलिए आपको यहाँ पर एक बिगिन और एंड लिखना होगा, ठीक है। सिंगल स्टेटमेंट अगर आप लिख रहे हो तो बिगिन और एंड लिखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर हमने मल्टीपल इवेंट्स को एग्जीक्यूट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसीलिए ये यहाँ पर बिगिन एंड की ज़रूरत होगी, ठीक है। अब आप इसे सेव कर दीजिए। अब जैसे ही हमने सेव कर दिया, आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये पहले जो हायरार्की था वो गेट्स को था, अभी अब ये गेट्स अंडरस्कोर टी बी को आ गया, इसलिए कि यहाँ पर हमने गेट्स को इंस्टेंशिएट किया, ठीक है, इसीलिए वो ये हायरार्की टेबल इसी को चलेगा। और यहाँ पर कुछ एरर आ रहा है, राइट, गेट्स, ओके, एरर यहाँ पर, राइट, अब ठीक है, ओके। अब इसको आप यह सेलेक्ट कर दीजिए गेट्स अंडरस्कोर टी बी, जिसमें हमने टेस्ट बेंच का प्रोग्राम लिखा है वो उस फाइल को सेलेक्ट करना होगा। और यहाँ सिमुलेशन में जस्ट ये रन सिमुलेशन को क्लिक करके रन बिहेवियर सिमुलेशन को क्लिक कर दीजिए, तब आपको एक वेवफॉर्म जनरेट हो जाएगा। जो वैल्यूज़ आप यहाँ पर टेस्ट बेंच में असाइन करें उस वैल्यूज़ को यहाँ पर आपका टेस्ट बेंच जनरेट होगा, ठीक है। आप ये देख सकते हो कि स्टार्टिंग ज़ीरो ज़ीरो है, फिर ज़ीरो वन, वन ज़ीरो और वन वन। और यहाँ पर आ, आपका सिमुलेशन 400 तक आपके ऑल इनपुट्स को हमने चेक कर दिया है, लेकिन फिर भी ये 400 सेकेंड्स के बाद, ठीक है ना, 400 नैनो सेकेंड्स के बाद ये कंटिन्यू हो रहा है। डिफ़ॉल्ट ये जाएगा, ठीक है, डिफ़ॉल्ट ये जाएगा 1000 नैनो सेकेंड्स तक, ठीक है। तो हम यहाँ पर रोक सकते हैं कि 400 नैनो सेकेंड्स के पास इसे एंड कर सकते हैं। उस, उसके लिए आपको टेस्ट बेंच प्रोग्राम में मॉडिफाई करना होगा।
हम यहाँ पर एक सिस्टम टास्क लिखेंगे डॉलर फिनिश। तो डॉलर फिनिश एक सिस्टम टास्क है Verilog में जो आपका प्रोग्राम को एंड कर देगा, ठीक है। और यहाँ पर तक जैसे ये फोर सेकेंड्स हो जाएगा तो ये आप ये फोर डिफरेंट ऑप्शंस हो जाएंगे तो अब ये एंड कर देगा। इसके साथ हम एक डिस्प्ले करने के लिए डॉलर मॉनिटर का इस्तेमाल करेंगे। डॉलर मॉनिटर एक आ, और एक सिस्टम टास्क है जो आ, आपको हर टाइम में अगर किसी इनपुट का या आ, किसी वैल्यू का कोई वैल्यू चेंज होता है तो then वो अपडेट होते हुए आउटपुट आपको डिस्प्ले करते जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम ए वाला ले लेंगे, ए इसे हम बाइनरी में डिस्प्ले करेंगे, फिर बी लेंगे, इसे भी हम बाइनरी में डिस्प्ले करेंगे, और Z इसे भी हम बाइनरी में डिस्प्ले करेंगे, ठीक है। और ए और B Z values A comma B comma Z. इसके साथ और एक चीज़ हम कर सकते हैं यहाँ पर, और एक सिस्टम टास्क इस्तेमाल करेंगे टाइम, और ये हम डेसिमल में डिस्प्ले करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसे यहाँ पर लिखना होगा डॉलर टाइम, ओके। अब प्रोग्राम को सेव करेंगे और फिर से हमें इसे सेलेक्ट करके रन बिहेवियर सिमुलेशन करना है, ठीक है। अब देखिए आप ये टर्मिनेट कर दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये 400 सेकेंड्स तक ही प्रोग्राम राइट इम्प्लीमेंट करेगा। और एक चीज़ हमने डॉलर मॉनिटर लिखी थी, डॉलर मॉनिटर का आप यहाँ पर टीसीएल कंसोल में देख सकते हो कि टाइम, ठीक है, एट ज़ीरो इनपुट ए को ज़ीरो असाइन करे और बी को ज़ीरो असाइन करे, then output is mentioned as zero, okay. इसी इसी तरह आपको ये हर हैश हंड्रेड सेकेंड्स के बाद, जैसे हमने बताया था कि किसी ना अगर कोई एक इनपुट में चेंज आएगा तो डॉलर मॉनिटर उसे रीड कर देगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। हम्म, आ, आप जैसे ही इसमें अगर आपको कुछ डाउट्स आप इम्प्लीमेंट कीजिए आपके सॉफ्टवेयर में, अगर कुछ डाउट्स है आप कमेंट्स कर सकते हो, ठीक है। आ, अगले वीडियो में हम आ, दूसरा और एक एक एक्सपेरिमेंट लेकर आएंगे, ठीक है। Thank you.